नमस्कार, अभी हम UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में बात कर रहे हैं खतरे में लुप्त प्राय एशियाई हाथी के बारे में। कभी नीलगिरी पहाड़ियों में बेरोक टोक घूमने वाले Nilgiri Biosphere Reserve की शान समझे जाने वाले एशियाई हाथियों पर खतरा बढ़ने लगा है। हाल ही में प्रकाशित एक लेख में बताया गया है कि एशियाई हाथी, जिनका मूल निवास भारतीय प्रायद्वीप माना जाता है, उन्होंने अपने अधिकांश इष्टतम यानी ऑप्टिमल निवास स्थान खो दिया है। इससे उनकी उत्तरजीविता यानी सर्वाइवल पर खतरा बढ़ने लगा है। आपको बता दें कि हाथियों के रहने के लिए हरी भरी घास वाले समतल भूभाग या मैदान अधिक उपयुक्त होते हैं, जिनमें वे आसानी से बिना किसी रुकावट के आ जा सकते हैं। लेकिन बीते कुछ वर्षों में लगातार बढ़ती मानव बस्तियों और कृषि योग्य भूमि के कारण संरक्षण के नाम पर हाथियों को बड़ी बड़ी बाड़ लगाकर संरक्षित क्षेत्रों के भीतर सीमित कर दिया गया है। लेख में बताया गया है कि बढ़ते मानव अतिक्रमण के चलते पश्चिमी घाट में स्थित Palghat gap बाधित हो रहा है। Palghat gap उत्तरी हाथियों को दक्षिणी हाथियों की आबादी से अलग करता है। Palghat gap पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में उत्तर में नीलगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित लगभग 20 मील चौड़ी समतल भूमि है। यह केरल और तमिलनाडु राज्यों के बीच एक प्रमुख संचार मार्ग के तौर पर भी काम करता है। पहाड़ियों के बीच स्थित अपेक्षाकृत समतल Palghat gap को एशियाई हाथियों द्वारा एक प्रमुख गलियारे के रूप में इस्तेमाल में लाया जाता रहा है, लेकिन बढ़ते शहरीकरण और अन्य मानव गतिविधियों के कारण यह प्राकृतिक गलियारा बाधित हो गया है, जिसके चलते हाथी पहाड़ी इलाकों में एक ही क्षेत्र तक सीमित होते जा रहे हैं। लेख के मुताबिक जब हाथियों के आवागमन को खासकर ढलान वाले क्षेत्रों में अवरुद्ध किया जाता है तो उनका जीन प्रवाह कम हो जाता है। जीन प्रवाह कम हो जाने के कारण कम आनुवंशिक विविधता होती है, साथ ही उस क्षेत्र में उत्तरजीविता को बनाए रखने के लिए अधिक प्रजनन होता है, जिससे गंभीर बीमारियों की संभावना बढ़ जाती है। वर्ष 2021 में वैज्ञानिक पत्रिका ग्लोबल इकोलॉजी एंड कंजर्वेशन में हाथियों की उत्तरी और दक्षिणी आबादी के बीच आनुवंशिक भेदभाव को उजागर किया गया था। इसमें बताया गया था कि आनुवंशिक विषमता के कारण हाथियों की प्रजनन क्षमता कम हो रही है, साथ ही उत्तरजीविता दर भी घट रही है। जीनस एलिफस की एकमात्र जीवित प्रजाति, जिसे एशियाई हाथी यानी एलिफस मैक्सिमस जाना जाता है, पूरे भारतीय उपमहाद्वीप, भारत, नेपाल, भूटान आदि में पाई जाती है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।